नमस्कार दोस्तों, मैं तपन कुमार झा, आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं हमारी इस वीडियो जिसमें आज बात करने वाला हूं कि क्यों सारे के सारे Hackers चाहते हैं Kali Linux को पाना। क्या ये ऑपरेटिंग सिस्टम में ऐसा क्या है जो हर हैकर की डिमांड होती है? आपने जब भी सुना होगा, जब भी Hackers Use करते हैं तो एक ब्लैक टर्मिनल रहता है, उनके सामने काफ़ी सारे Tools रखे रहते हैं। तो क्या ऐसा खास है Kali Linux के अंदर कि हर एक हैकर जो बन रहा है या फिर जो ऑलरेडी है यूज़ करता है Kali Linux? आज की वीडियो में बहुत डिटेल में जानेंगे इस चीज़ को कि ना क्या राज है और कौन से ऐसे टूल है जिसकी वजह से Hackers की फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है Kali Linux और Kali Linux को यूज़ करना पसंद करते हैं। इंटरनेट पे सारे काम, सारे क्राइम्स जो होते हैं या फिर कोई भी टेस्टिंग का काम करता है, ये एथिकल हैकर हो कि हैकर हो, दोनों की पहली प्रायोरिटी अगर वो होती है तो वो होता है Kali Linux. हर बच्चा Cybersecurity course में सीखना चाहता है इस ऑपरेटिंग सिस्टम को, और ये ऑपरेटिंग सिस्टम अपने आप में इतना मैसिव है कि ये ऑलमोस्ट दुनिया की सारी चीजें कर सकता है। चलिए गाइस शुरू करते हैं। आज की वीडियो में बताने वाला हूं मैं कि Kali Linux जो ऑपरेटिंग सिस्टम है बेसिकली इसका यूज करते हुए किस तरीके से एक हैकर जो है ना क्या क्या काम कर सकता है। उसके अलावा हम लोग जानेंगे इसमें कौन कौन से टूल ऐसे मौजूद है जिसकी वजह से टॉप प्रायोरिटी पे Hackers की लिस्ट में रहता है ये ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए ठीक है गाइस, विदाउट वीडियो हमारी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं तपन कुमार झा, आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं हमारी वीडियो में जिसमें आज बात करने वाले हैं Kali Linux के बारे में। जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं करा लाइक कर दे, क्योंकि फिर बाद में मौका नहीं दूंगा मैं आपको लाइक करने का। अगर किसी को कोर्स करना है हमारे साथ वन टू वन कोर्स करने के लिए चैट बॉक्स में मैंने फॉर्म पिन कर रखा है, जाके आप चेक कर सकते हैं। इवन कमेंट बॉक्स में हमने फॉर्म पिन कर रखा है, वहां पर भी आप जाके चेक कर सकते हैं और फॉर्म भर के आप मुझसे ओवर the call बात करके अपने करियर का गाइडेंस ले सकते हैं कि भाई एथिकल हैकर बनना कैसे। चलिए ठीक है, बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो को। बाद में इस पर्टिकुलर ओएस को इंस्टॉल करना काफी इजी है, ठीक है ना। इंटरनेट पे जाके इसी Kali Linux की ऑपरेटिंग सिस्टम, Kali Linux की वेबसाइट है, वहां पे जाके अगर आप टाइप करते हैं काली डॉट ओ आर जी तो ऑटोमेटिकली ये आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड कर देता है इसके बारे में, ठीक है ना। और उसको डाउनलोड करना बड़ा ही सिंपल सा है। अगर आप जाएंगे इसकी वेबसाइट पर तो मैं दिखाता हूँ आपको एक बार ओपन करके इसका भी कि कैसे ये नज़र आता है। यहाँ पे दे रखा है कि ऑलरेडी ये रन कर रहा है क्योंकि मैंने दो बार क्लिक कर दिया है, ठीक है। इनिशियली थोड़ा सा जब ये चलेगा तो थोड़ा सा लैग करेगा, अगर आपके चार जी बी रैम अगर आपने दे रखी है तो। उसको डाउनलोड करना बड़ा ही सिंपल है। डाउनलोड करें आप, डाउनलोड Kali Linux, ठीक है। यहाँ पे टाइप करना आप उनको पहले नंबर की वेबसाइट ही मिल जाएगी जहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं गेट काली के ऑप्शन से, ठीक है। गेट काली पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे, कौन सा ऑप्शन आपको चूज करना है। एक सेकंड में थोड़ा सा, हाँ अभी बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे आप ओपन करेंगे तो जा, जाने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि कौन सा वाला आपको चूज करना है। तो यहाँ पे आपको वर्चुअल मशीन का चूज करना रहता है। अटैकर यूज़ करते हैं, Hackers Use करते हैं वर्चुअल मशीन को। क्या होता है पर्पस कि ना बार बार अगर आप विंडोज़ मतलब अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को बंद कर रहे हैं, चालू कर रहे हैं, उस कंडीशन में बिल्कुल इशू नहीं देगा। नीचे आप आते हैं हल्का सा तो यहाँ पे एक वर्चुअल वीएमवेयर का एक इमेज दे रखा है जिसको डाउनलोड करने का तीन जीबी की फाइल आपके लैपटॉप में डाउनलोड हो जाती है। डाउनलोड होने के बाद आपको करना क्या होता है कि यहाँ पे राइट साइड में जाके आपको वीएमवेयर इंस्टॉल करना पड़ता है। वीएमवेयर इंस्टॉल करके आप इसको ओपन पर क्लिक करेंगे, ऐसी फाइल नजर आएगी।
और डायरेक्टली जब आप इसको जो आपने फाइल को डाउनलोड करा उसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपके सामने एक ऐसा Kali Linux two thousand twenty three dot four hyphen V M ware ऐसी एक फाइल होगी। इस पर जब क्लिक करके ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद एक ऐसी मशीन सी बन जाएगी आपके सामने, ठीक है ना। जैसे अभी दिख रहा होगा आपको, मैं दिखाता हूँ, जैसे ये एक मशीन जैसी बन जाएगी। यहाँ पे यहाँ पे आपके सामने दो जी बी रैम दिया हुआ होगा, उसको आप एडिट मार के उसको आप चार जी बी रैम कर लेंगे तो फ्लॉलेस चलेगा आपका Kali Linux. Kali Linux का स्टैंडर्ड साइज अगर आप चार जी बी देना तो बहुत मस्त चलेगा, अगर आप आठ जी बी दे देना तो भाई मक्खन चलने वाला ही है, ठीक है। इसके थ्रू आप इसको रैम को इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से। ओके करने के बाद आप जैसे छोड़ देंगे, उसके power on this virtual machine करेंगे। करने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा जहां पे चीज़ें आना शुरू हो जाएगी। आने के बाद जैसे ही उसके बाद स्टार्ट होएगा, स्टार्ट होने के बाद आपके सामने ये चीज़ आ जाएगी और वहाँ पे पूछेगा आपसे user name password. By default जो Kali Linux का पासवर्ड होता है, ठीक है ना, वो अगर आपको जानना है तो उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा और एक लाइक का बटन दबाना पड़ेगा। मजाक कर रहा हूँ मैं आपको, कमेंट तो ज़रूर कर देना और लाइक भी ज़रूर दबा देना। इसका बाय डिफॉल्ट पासवर्ड होता है काली कॉलन काली, ठीक है। काली काली टाइप करने के बाद, क्योंकि ये आंखें नहीं है इसलिए इस टूल को, इस पर्टिकुलर Kali Linux का पासवर्ड है काली, स्मॉल में आएगा सारा सारा, एंटर मारेंगे, पासवर्ड डालेंगे काली, और उसके बाद फिर आप डायरेक्टली इस इंटरफेस पे होंगे जिस पे अभी मैं हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद जैसे ही आप आ जाएंगे, अब यहाँ पे अपन देखते हैं, यहाँ पे राइट साइड में टॉप में, आप लेफ्ट हैंड साइड में टॉप में दिख रहा होगा एक स्टार्ट की तरह आपका एक मेन्यू बार, मेन्यू बार नजर आ रहा होगा। उस पर क्लिक करने के बाद आप इसी कैटेगरी को एक्सेस करते हैं जो है सबसे खास। इसमें हर एक हर एक कैटेगरी में मैं एक एक दो टूल के नाम बताऊंगा आपको, थोड़ा बहुत करके भी दिखाऊंगा कि वो क्यों इंपॉर्टेंट है, हैकर उसको क्यों यूज़ करते हैं और यही ऑपरेटिंग सिस्टम क्यों यूज़ करा जाता है। आप देख रहे होंगे जब इसकी कैटेगरी के बारे में बात करूँ तो कैटेगरी में ना मल्टीपल कैटेगरीज आपको मिल जाएगी। पहले इनिशियल स्टार्ट होती है इन्फॉर्मेशन गैदरिंग से, वल्नरेबिलिटी एनालिसिस से, वेब एप्लीकेशन एनालिसिस से, database assessment, password attacks, wireless attacks, reverse engineering, exploitation tool, sniffing, post exploitation, forensic, reporting tools, social engineering tool kit, ये सारे जो है ना कैटेगरीज दे रखी हैं जिसकी वजह से Hackers के सबसे फर्स्ट टॉप प्रायोरिटी पे ये ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है। इस कैटेगरी के अंदर अगर आप जाते हैं तो अंदर जाने के बाद आपको इंटरनली काफ़ी सारे टूल्स मिल जाएंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते दिख रहा होगा आपको नेट डिस्कवर, मेल्टेगो, लीजन दे रखा है, डमिट्री दे रखा है, अमास, ठीक है ना। अगर आप नेट डिस्कवर का कमांड यूज़ करते हैं तो नेट डिस्कवर एक बेसिक सा टूल है, कहने के लिए बड़ा बेसिक सा है, पर जब आप इसको चलाने जाएंगे तो समझ में आएगा बॉस ये तो काफ़ी एडवांस लेवल पे है, क्योंकि ये नेटवर्क से के पैकेट से आपको बताएगा कि कितने ट्रैफिक जो है ना आपके आसपास से फ्लो हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको डायरेक्टली इसे ओपन करता हूँ तो इसका सिंपल सा कमांड है नेट डिस्कवर, मैं टाइप करता हूँ नेट डिस्कवर हाइफन are दे के अगर मैं रेंज डालता हूँ तो पहले मुझे अपना चेक करना पड़ेगा मुझे अपना आईपी एड्रेस क्या, तो मैं एक I F config चला देता हूँ। I F config एक सिंपल कमांड है, वो चलाने के बाद जो बेसिकली अपने आईपी एड्रेस को चेक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। एक बार आप I F config चलाएंगे तो आपके सामने ऐसा आ जाएगा one ninety two dot one sixty.
192.168.220.137। तो अगर आपका जो भी एड्रेस होगा उसके फर्स्ट तीन को कॉन्स्टेंट कर देना, लास्ट वाले को जीरो मार देना, स्लैश लगा के 24 मार देना, क्योंकि ये क्लास सी का एड्रेस है, ठीक है ना। जिसको नहीं पता क्लास सी का एड्रेस क्या होता है, एक बार आप थोड़ा सा इंटरनेट पर चेक कर लें, टाइप्स ऑफ आईपी क्लासेस पता चल जाएगा आपको। हाइफन आर करके 192.168.220.0 मार के स्लैश ट्वेंटी फोर करता हूँ, एंटर मार दूंगा। अब देखो ये क्या बोल रहा है कि मुझे इस प्रोसेस को रन करना पड़ेगा एज अ, इसको, इस प्रोसेस को मुझे रूट प्रिविलेज देनी पड़ेगी। उसके लिए आप सिंपल सा कमांड आप कर सकते हैं यूज सूडो कमांड। एंटर मारने के बाद आपको पासवर्ड टाइप करना पड़ेगा Kali Linux का, जो है हमारा काली। एंटर मारने का दिख रहा होगा, अब ये नेटवर्क में स्कैन करेगा और ये पैसिव स्कैन करता है बेसिकली, जिसके थ्रू अपने पैकेट्स को कैप्चर कर लेगा, ठीक है ना। इसने बताया कि बॉस मेरे अभी नेटवर्क के अंदर चार तीन सिस्टम अवेलेबल हैं, जिसमें से पहला वाला आईपी एड्रेस है one nine two one sixty eight two two zero dot two, दूसरा वाला आईपी एड्रेस है one nine two one sixty two two zero two two zero dot one twenty eight और उसके अलावा तीसरा वाला आईपी एड्रेस है one nine two one sixty eight two two zero dot two fifty four. Target मेरे अब मशीन का आईपी एड्रेस ये है, इसके थ्रू मैं आइडेंटिफाई कर सकता हूँ। तो बेसिकली ये टूल, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आइडेंटिफाई करने के लिए कैपेबल है आपके नेटवर्क में कितने लोग अभी चल रहे हैं, रन कर रहे हैं। उसके बाद अगर आप इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर अगर और टूल के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको एनमैप मिल जाएगा, जो बेसिकली नेटवर्क को स्कैन करेगा और आपको नेटवर्क के बारे में इन्फॉर्मेशन देगा कि नेटवर्क के अंदर कितने लोग आपके प्रेजेंट है। इस पर्टिकुलर कमांड को भी चलाने के लिए बड़ा ईजी सा कमांड है, पर इसके अंदर बेसिकली पिछले वाले टूल ने सिर्फ आपको ये दिया था कि कौन-कौन से आईपी एड्रेस है, पर उस आईपी एड्रेस के अंदर कौन-कौन से पोर्ट ओपन है, ये सब चीज़ें वो नहीं बताता है। ये जो है पोर्ट स्कैनिंग टूल है जो हैकर किस लिए यूज़ करता है कि एक बार उसको आईपी एड्रेस मिल गया, जैसे मेरा 128 मेरा आईपी एड्रेस है, तो बेसिकली इस टूल का काम क्या रहेगा, उस पर ओपन पोर्ट्स निकालना और सर्विसेज को इनोमरेट करना ताकि आगे जाके वो अटैक कर सके। इसके लिए ही Kali Linux है ना वो टॉप प्रायोरिटी होती है और ऐसे काफ़ी सारे टूल्स इसके अंदर अवेलेबल है। दिखाता हूँ एक कमांड चला के, इसके अंदर बाय डिफॉल्ट कमांड है हाइफन वी हाइफन ए। ये ऐसा डिफॉल्ट कमांड है जो काफ़ी सारी चीज़ें आपको डिटेल में निकाल दे देगा, ओएस के बारे में इंफॉर्मेशन देगा, उसके ओपन पोर्ट्स के बारे में देगा, वर्जन के बारे में देगा, उसके अलावा उसकी स्क्रिप्ट स्कैनिंग कर देगा, ये काफ़ी सारी चीज़ें कर देता है। उसके बाद आपको सीधे आपको टाइप करना पड़ता है आपके टारगेट का आईपी एड्रेस। जैसे कि पिछले स्टेप में मैं ऑलरेडी आइडेंटिफाई कर चुका था one ninety one sixty two zero dot one twenty eight के अलावा दो और आईपी एड्रेस है, तो मेरा टारगेट था 128 जो मैंने अज्यूम करा। आप चाहें तो तीनों पे ट्राई कर सकते हैं, जिस पे ज़्यादा डिटेल मिलेगी, जिस पे ज़्यादा ओपन पोर्ट मिलेगा, वो आपका मेन टारगेट हो जाएगा। एंटर मारता हूं मैं इसको, एंटर मारने के बाद दिख रहा होगा आपको डिस्कवर करना शुरू कर दिया। ओपन पोर्ट निकालना मतलब उस टारगेट के ऊपर कितने पोर्ट ओपन है, ये इसका काम होता है। एनमैप बहुत बेहतरीन टूल है और ये वर्ल्ड के टॉप 10 टूल्स के अंदर काउंट होता है। इस इवन अगर आप इस टूल को अच्छे से सीख लेते हैं, क्योंकि ये 3 पेज का कमांड अपने आप में रखता है, अगर आप इसको एनमैप स्पेस देके हाइफन एच करते हैं तो पता चला कितना बड़ा टूल है और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। और इसलिए हैकर की प्रायोरिटी हमेशा ये ऑपरेटिंग सिस्टम था जहाँ पे काफ़ी सारे इनबिल्ट टूल्स है, आपको कुछ इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको कमांड देना और चलाना। दिख रहा होगा आपको काफ़ी सारे डिटेल्स जो है यहाँ पर आ गया।
अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो नेट बायोस की इन्फॉर्मेशन आ गई है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए अपन तो दिख रहा होगा आपको वीएनसी के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पे दे दी है, ठीक है ना। पोर्ट नंबर 5900 पे काम कर रहा है, ये ओपन दे रखा है। वीएनसी का प्रोटोकॉल 3.3 में यूज़ कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप पर्टिकुलर बहुत डिटेल में इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। इतनी डिटेल में कोई भी पोर्ट स्कैनर नहीं निकालता। एंग्री आईपी स्कैनर ले लो, कोई सा भी स्कैनर ले लो आप, इतनी फास्ट और इतना जल्दी और वर्जन के साथ में इतने डिटेल में कोई भी स्कैनर निकालता नहीं, इसलिए ये टूल इसके अंदर रखा गया है। उसके बाद बताऊं मैं आपको, यहाँ पे जाके अगर आप जाते हैं इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर तो यहाँ पे आपको और भी टूल्स मिल जाएंगे। जैसे मान लो कि कोई एसएसएल यूज़ कर रहा है तो एसएसएल जब यूज़ करता है सिक्योर सॉकेट लेयर, जैसे हमारी साइट एचटीटीपीएस, आपको दूर से दिखता है कि एचटीटीपीएस है, सिक्योर कर दिया, पर आपको क्या पता कि वो हैकर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सिक्योर नहीं है। इसके लिए हैकर यूज़ करता है, एसएसएलाइज कर सकता है, एसएसएल स्कैन कर सकता है। बहुत सिंपल कमांड, इसको भी चलाना सिंपल, वहां पे जाके ये कमांड टाइप करेगा एसएसएल स्कैन, क्लियर मार देता हूं मैं एक बार। यहाँ पे एसएसएल स्कैन टाइप करेगा। एसएसएल स्कैन टाइप करने के बाद जिस भी साइट के एसएसएल सर्टिफिकेट है, मतलब जहाँ पे एचटीटीपीएस लिखा आता है, अगर उस सर्टिफिकेट में कोई इशू है तो दो मिनट में आपको इस टूल के थ्रू आप हैकर आइडेंटिफाई कर लेता है और ट्राई करता है उस सिस्टम को हैक करने के लिए। उसके लिए भी वो क्या करता है कि जैसे यहाँ पे मैंने डाला demo dot test fire dot net, ठीक है, ये मैंने डमी साइट ले ली है, एंटर मार देता हूँ। अब देखो इसके ऊपर वो एसएसएल स्कैन टेस्ट करना चालू कर दिया। अब इसके बारे में इसकी डिटेल दे रखा है, तो एसएसएल के कौन कौन से वर्जन इनेबल है दिख रहा होगा। लेटेस्ट के अलावा पिछले वाले वर्जन भी इनेबल है जो शायद मैं यूज़ कर सकता हूँ वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करने के लिए। आपके डेटा को जो दो लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं प्लेन टेक्स्ट कम्युनिकेशन के अंदर ना करते हुए डेटा को एनक्रिप्ट करके कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उसको भी मैं डिकोड करके व्यू कर सकता हूँ इस एसएसएल में अगर इशू रहता है तो। और ये ऐसी पूरी डिटेल दे देगा कौन कौन सी वल्नरेबिलिटीज जो बाय डिफॉल्ट कुछ ये वल्नरेबिलिटी खुद आइडेंटिफाई करता है, जैसे हार्ट ब्लीड एक वल्नरेबिलिटी है, एसएसएल की वल्नरेबिलिटी है, प्लस कौन सा साइफर आप यूज़ कर रहे हो, कौन सी एल्गोरिथम यूज़ कर रहे हो, क्या उस एल्गोरिथम में कमी है नहीं है, कौन सा की लेंथ यूज़ कर रहे हो, ऐसे तमाम सारी इशूज़ को ये आपके सामने लाता है। तो इसका भी अटैकर यूज़ करता है, इसलिए ये भी एक फेवरेट टूल होता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इसी के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे और भी काफ़ी सारे टूल्स हैं, जैसे मान लो कि डीएनएस इनम दे रखा है, डीएनएस रिकॉन दे रखा है। इसके अंदर भी अगर आप जाते हैं तो डीएनएस के साथ में आप डायरेक्टली अपने चीज़ों को चेक कर सकते हैं, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे। तो जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पे टाइप करा डीएनएस इनम, डीएनएस इनम कर सकता हूँ मैं इसको। डीएनएस इनम करने के बाद हाइफन यू और ए कर दूंगा मैं, उसके बाद फिर मैं डोमेन का नाम टाइप कर देता हूँ। अगर आपको नज़र नहीं आ रहा तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, आपको नज़र आ जाएगा। ठीक है, अब नज़र आ रहा होगा आपको DNS enum hyphen U hyphen A, और उसके बाद फिर आप अपना डोमेन का नाम टाइप कर, जैसे मैंने टेस्ट फायर डॉट नेट मैंने टाइप कर दिया। एंटर मारने के बाद डीएनएस बेसिकली क्या होता है कि डोमेन के पीछे क्या इन्फॉर्मेशन स्टोर है, कौन कौन से आईपी एड्रेसेस है, उसके मेल सर्वर के एड्रेसेस क्या है, ये सब तमाम सारी जानकारी एक सिर्फ अटैकर बिना गूगल का यूज़ करे हुए सिर्फ इस ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू एक अटैकर के टारगेट के बारे में सारी जानकारी निकाल लेगा, कितने आईपी एड्रेस उसने आज से पहले यूज़ कर रहे हैं, उसके पास और कितने आईपी एड्रेस रजिस्टर्ड है, मेल सर्वर क्या है, ऐसी तमाम इन्फॉर्मेशन वो एक ही बार में ले आएगा। दिख रहा होगा अब इस इतने इतने सारे नेम सर्वर के आईपी एड्रेस इनोमरेट कर दिए हैं। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इस सर्वर के पीछे, इस पर्टिकुलर वेबसाइट के पीछे का आईपी एड्रेस ये है, ऐसे करके डीएनएस रिकॉर्ड्स जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट हेल्प करते हैं अटैकर को किसी भी वेबसाइट को अटैक करने के लिए, उसके सर्वर को अटैक करने के लिए, ठीक है। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा टूल है जो Kali Linux के अंदर ही मौजूद है, इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर ही। अगर मैं बात करूँ और कैटेगरी के बारे में तो यहाँ पे वल्नरेबिलिटी एनालिसिस की भी कैटेगरी है, जिसमें निक्टो जो है ये one of the best tool होता है, ठीक है ना, जिसको हम लोग वल्नरेबिलिटी स्कैन करने के काम आता है। ऑल्दो ये फ्रीवेयर है, ठीक है ना, ये कॉन्फ़िगरेशन के इश्यूज दिखाएगा आपको उस सर्वर पे क्या कॉन्फ़िगरेशन इश्यूज है, ये सब दिखाने काम आता है, ठीक है। इसको अगर आपको रन करना है तो मैं दिखाता हूँ आपको, निक्टो कमांड टाइप करना है हाइफन एच, बेसिकली इसका होस्ट होता है, हेल्प नहीं होता है। और फिर 192.168 जैसे मैंने कि मेरे पास आईपी एड्रेस है मेरे सर्वर का 220.128, जो कि मैं पहले ही डिसाइड कर चुका था, और एंटर मारेगा तो फिर देखिए आप इस सर्वर रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं वो सारे निकालना शुरू कर देगा। और उसके बाद मैं यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे एंटी क्लिक जैकिंग का फ्रेम ऑप्शन नहीं दिख रहा है। उसके अलावा वर्जन्स निकाल दिए इसने, अपाचे का वर्जन निकाल दिया। इन सारे आउटडेटेड वर्जन पे मैं वल्नरेबिलिटी ढूंढ के अंदर घुस सकता हूँ। इवन यहाँ पे काफ़ी सारी इंडेक्सिंग निकाल दी है कि इस सारे डायरेक्टरीज जो है ना इसमें इम्प्रॉपर एक्सेस कंट्रोल की वल्नरेबिलिटी, मतलब कि कोई भी हैकर इस सर्वर पर रखी हुई फोल्डर को कभी भी एक्सेस कर सकता है बिना यूजर नेम बिना पासवर्ड के। ऐसी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें रिजल्ट्स में ये प्रोवाइड कर देता है आपको। तो निक्टो बनता है one of the best scanning tool for the network और अ सर्वर। तो इसके बाद ये बहुत टाइम तक रन करेगा और, और भी काफ़ी सारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन निकाल देगा सर्वर पर रखी कोई इंपॉर्टेंट फाइल, उसके अंदर कोई इंटरनल, इंटरनल इशू, वो सारी चीज़ें निकाल देता है आपको। उसके बाद अगर मैं बात करूँ वल्नरेबिलिटी असेसमेंट के बाद में, अगर मान लो यहाँ पे एक लीजन भी बहुत अच्छा टूल है, पर अभी फिलहाल ये इस लेवल पे काफ़ी अनस्टेबल है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है डब्ल्यू पी स्कैन। वर्डप्रेस जितनी भी वेबसाइट है उन सबको स्कैन करने के लिए डेडिकेटेड टूल दे दिया गया डब्ल्यू पी स्कैन। इसका भी हैकर यूज़ करता है और ट्राई करता है वेबसाइट को स्कैन करके उसमें से जितने भी इश्यूज हैं उसको निकालने का। डब्ल्यू पी स्कैन चलाने का बहुत सिंपल सा कमांड है, डब्ल्यू पी स्कैन टाइप करो hyphen E, E basically enumerate के लिए यहाँ पे यूज़ करता है। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर दूंगा, आपको थोड़ा सा और नज़र आ जाएगा। उसके बाद डायरेक्टली अब यहाँ पे देखो, अगर आप चाहो तो कमांड्स भी यहाँ पे काफ़ी सारे गिवन है, आप उसको चेक कर सकते हैं। इवन आप डायरेक्टली यहाँ पे चेक कर सकते हैं इसका क्या तर-, लिखने का तरीका है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, हाइफन ई करके मैं वल्नरेबल वीपी करता हूँ, ठीक है ना, हाइफन वी करके मैं वीपी मतलब कि वल्नरेबल प्लगइन, क्योंकि वेब वर्डप्रेस जो एक ऐसी वेबसाइट है जो बेसिकली प्लगइन बेस बनाई जाती है, जहाँ पे सिर्फ प्लगइन्स डाल डाल के आप क्या कर सकते हैं, काफ़ी सारे मतलब जितने प्लगइन्स के थ्रू आप काफ़ी सारे ऑप्शंस है ना ऐड कर सकते हैं आपकी वेबसाइट के अंदर। तो वो चीज़ जो है ना इसके अंदर, सो अब यहाँ पे ना वीपी वाला कमांड है, वीपी वाले कमांड से हम डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, यहाँ पे वल्नरेबल प्लगइन्स को अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं, डबल हाइफन यूआरएल टाइप करके, और फिर आप कोई भी साइट का नाम दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे देता हूँ WordPress dot O R G, dot com है कि ओ आर जी, मुझे चेक करना पड़ेगा, बस एक बार अपन चेक कर लेते हैं इस चीज़ के लिए।
जिसका साइट है वो है wordpress.com। तो एक बार मैं टाइप कर लेता हूँ, एंटर मार देता हूँ। इसके बाद अब ये ऑटोमेटिक चलना शुरू हो जाएगा और ये वर्डप्रेस के अंदर बहुत तगड़े तरीके से आपको बग्स दे देगा। गाइस बता दूं मैं आपको कि डब्ल्यू पी स्कैन जो है ना one of the best tool मैं खुद भी काउंट करता हूँ और मैं खुद भी पेन टेस्टिंग के दौरान यूज़ करता हूँ। अगर मेरे सामने वर्डप्रेस वेबसाइट है तो मैं फिर किसी लाइसेंस टूल पे भरोसा नहीं करता, मैं डायरेक्टली इसी पे आता हूँ। अब क्योंकि यहाँ पे दे दिया कि ना scan about target appears to be hosted on WordPress dot com, scanning such website is not supported, ठीक है। अब यहाँ पे इसने क्या कर दिया, इसको इसको डिनाई कर दिया। क्यों डिनाई कर दिया? क्योंकि यहाँ पे, क्योंकि जब आप इस टाइप की वेबसाइट यूज़ करोगे तो उस कंडीशन में आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि मैं डायरेक्टली वर्डप्रेस को स्कैन करने चला गया, ठीक है। आप इसके लिए क्या करना है, कोई सी भी कॉमन वेबसाइट उठाना और साइट को स्टार्ट कर देना, तो ये चल जाएगा आराम से, ठीक है ना। ठीक है, seems to not to be running on WordPress, ठीक है, seems to be running on WordPress, ठीक है। एक बार आप ट्राई करना इसको, does not seems to be running on a WordPress, ठीक है। तो एक बार इसको आप ट्राई करना, वर्डप्रेस वेबसाइट पर डालना, आप इसको टारगेट को डालोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे इससे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आने के बाद वर्डप्रेस के बाद अगर आप देखें यहाँ पे, तो इसमें बर्प सूट इनबिल्ट दे रखा है। बर्प सूट जो है ना एक प्रॉक्सी सॉफ्टवेयर जो बेसिकली आपके सारी रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स को कैप्चर करता है और उसके बाद ये सारे टास्क को परफॉर्म कर सकता है। ये one of the best tool के अंदर हम लोग काउंट करते हैं, ठीक है ना। अगर मैं जैसे कोई भी साइट निकालता हूँ, जैसे मैंने demo dot test fire dot net की बात करूँ मैं, तो अगर मैं यहाँ पर आता हूँ, जैसे इसके अंदर अगर मैं दिखाऊँ आपको, ठीक है, ओके कर लेते हैं एक बार इसको, ठीक है। थोड़ा वेट करना पड़ेगा इसको स्टार्ट होने के लिए, अगर नहीं होता तो फिर एक बार चेक करना पड़ेगा। मैंने जस्ट अभी डाउनलोड करी है ये, वा, ये वाला वर्जन इसका, सो मुझे I am not sure कि कितना कितना जो है चलेगा, पर जो बर्प सूट है ये one of the best tool हम लोग विंडोज़ के अंदर भी काउंट करते हैं। देखो यहाँ पे दे रखा है कि Burp Suite is not fully tested on this platform and you may experience issue. अरे भाई कोई दिक्कत नहीं, आने दे कोई इशू अगर आता है तो मैं दिखा देता हूँ आपको यहीं पे करके। दिख रहा होगा इस टाइप का बर्प सूट होता है जो आपके फायरफॉक्स के साथ में इंटीग्रेट होता है। तो यहाँ पे आप जो भी काम करने जाओगे ना, ये अभी मैं इस पे दिखा रहा हूँ, पर आप दूसरे वाला स्टेबल वर्जन यूज़ करोगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप कोई भी काम करने जाओगे ना, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने एडमिन एडमिन करके मैंने कुछ लॉगिन भी करा, तो जैसे यहाँ पे जाके मैं अगर एडमिन लॉगिन भी करता हूँ तो इस सबको सारे रिक्वेस्ट को मैं कैप्चर कर पाता हूँ इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हुए। जैसे मैंने यहाँ पे गया और मैंने, सॉरी इसको हटाता हूँ मैं, मैंने यहाँ जाके लॉगिन करा तो दिख रहा होगा आपको, मैं यहाँ पे फॉरवर्ड करता हूँ, ये मेरे प्रॉक्सी की तरह काम करता है। इसके लिए मुझे इसको बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सेटिंग्स में जाके सेट करना पड़ता है। सेटिंग्स में जाके यहाँ पे प्रॉक्सी के अंदर मुझे डालना पड़ेगा, क्योंकि मैं अभी ये यूज़ कर रहा हूँ फॉक्सी प्रॉक्सी, तो मुझे डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, पर मैंने इसमें ऑलरेडी सेट कर रखा है। पर अगर आप करते हैं तो यहाँ पे जाके आपको मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन पे जाके one twenty seven dot zero dot zero dot one और colon port eight zero eight zero type करना पड़ता है, जो कि एक बर्प सूट का प्रॉक्सी होता है, ठीक है। और उसके बाद फिर आप सारे रिक्वेस्ट को कैप्चर कर सकते हैं। और ये बेसिकली काम आता है Hackers के मोबाइल ऐप टेस्ट करने में, एपीआई टेस्ट करने में, वेब टेस्ट करने में, इन सब चीज़ों के लिए हैकर इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करता है, इसलिए इसको स्पेशली डाला गया है आपके Kali Linux के अंदर, ठीक है।
अब देखो चल गया भाई, वैसे तो बात है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पे लीव करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ मैं, मतलब ऐसा नहीं कि यार लेटेस्ट वर्जन आप चला रहे हो तो दिक्कत करेगा, नहीं, आप चला सकते हैं इसको आराम से। इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ मैं, ठीक है, इसको ठीक है। तो इसका आप कर सकते हैं यूज़। इसके लिए आपको बर्प सूट में प्रॉक्सी कन्फिगर करना पड़ता है। एक बार फायरफॉक्स में जाऊंगा, बाय डिफ़ॉल्ट मेरा जो प्रॉक्सी होता है इसको मुझे सेट करना पड़ता है। मेरा प्रॉक्सी बाय डिफ़ॉल्ट होता है one twenty seven dot zero dot zero dot one, one twenty seven dot zero dot zero dot one, ठीक है। और मेरा पोर्ट नंबर होता है एट ज़ीरो, सॉरी, ठीक है, ये नया वाला वर्जन है, दिख रहा होगा आपको नया वाला वर्जन का लुक एंड फील बिल्कुल डिफरेंट है गाइज। अब यहाँ पे टिक मार्क करना होता है also use this proxy for H T T P S, ताकि ये H T T P S website की भी ट्रैफिक को कैप्चर कर सके। ओके कर देता हूँ मैं इस पर। ओके करने के बाद एंटर मार देता हूँ। एंटर मारने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे तो मेरे सामने दो एडिशन खुल गए हैं, इसको हटा देता हूँ मैं एक को, और अब मेरे सामने एक ही एडिशन है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैंने इंटरसेप्ट को अगर मैं ऑन कर दूंगा तो साइन इन पे क्लिक करूंगा मैं तो दिख रहा होगा आपको यहाँ पे मेरी रिक्वेस्ट जो है ना इंटरसेप्ट होना शुरू हो गई है लॉगिन के पेज की, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे जाके अगर मैं कुछ भी डिटेल टाइप करता हूँ तो मतलब ये एक one of the best tool मैं प्रॉक्सी में काउंट करता हूँ मैं, ठीक है ना। यहाँ पे अगर मैं लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ तो you can see the request and a response, ठीक है। एक मिनट, एडमिन एडमिन, ठीक है, एक बार अपन चेक करते दिख रहा होगा आपको यहाँ पे डिटेल्स जो है आना शुरू हो गई है। ये इसलिए वन ऑफ द बेस्ट में काउंट होती है क्योंकि प्रॉक्सी के अंदर इससे बढ़िया टूल पूरे वर्ल्ड में कोई सा नहीं है जो प्रॉक्सी को इंटरसेप्ट करके इतने अच्छे तरीके से दिखा और इतने सारे ऑप्शन हो। ये वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ मैं, इंडिया लेवल पे बात नहीं कर रहा। इसलिए Hackers इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें ये सारे टूल इनबिल्ट हैं। अगर बात करूँ मैं इसके अलावा भी और मैं दिखाऊँ आपको तो यहाँ पे आप जाएंगे तो आपको और भी काफ़ी सारे मिल जाएंगे, डेटाबेस के अंदर ही आपको मिल जाएंगे। MySQL one of the best of the one of the best website tool है बेसिकली। यहाँ पे बस कुछ नहीं करना, आपको बस साइट का यूआरएल डाल देना है, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और मैं अगर यहाँ पे अगर कोई एसक्यूएल इंजेक्शन वेबसाइट है, जैसे लेट सपोज मैं जाऊँ Acunetix, A C U N E T I X, C U N E T I X, Acunetix vulnerable website, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और यहाँ पे भी मुझे काफ़ी सारे सॉफ्ट साइट्स मिल जाती है जो अकोनेटिक्स ने खुद ने दे रखी है, ठीक है। मैंने प्रॉक्सी हटाना पड़ेगा आपको, अदरवाइज वो चलेगा नहीं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और मैं यहाँ पे जाके मुझे, क्योंकि मैं बहुत सारा बहुत टाइम से ये सब काम कर रहा हूँ इस ब्राउज़र के अंदर, तो बोल रहा है कि भाई तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो एक बार प्लीज़ टिक मार्क करो अपने ऑप्शंस और वेरीफाई करो कि भाई कोई आप रोबोट तो नहीं हो। ट्राई करके देखते हैं एक बार, ठीक है। अब दिख रहा होगा आपको यहाँ पे अलग अलग वेबसाइट आ गई। जैसे मान लो ये वेबसाइट ले लेता हूँ मैं एग्जाम्पल तौर पे, टेस्ट वाला ले लेता हूँ मैं, हाई टाइप करता हूँ यहाँ पे। हाई टाइप करने के बाद आपको दिख रहा होगा टेस्ट क्वेरी आ गई है। अब यही यही यूआरएल उठा के मैं अगर इसमें डालता हूँ, दिख रहा होगा आपको सामने, जूम कर देता हूँ मैं इसको।
हाँ ठीक है, अब इसने बोला मुझसे यूआरएल, तो मैं यहाँ जाके पेस्ट मार देता हूँ, ठीक है, पेस्ट क्लिपबोर्ड यहाँ पे डाल दिया मैंने, एंटर मारता हूँ। अब ये बोल रहा है कि डेटा कुछ डालना है, एंटर मार देता हूँ। अब ये बोल रहा है नॉर्मल, हार्ड और मीडियम, तो मैं करता हूँ वन क्योंकि मुझे नॉर्मली जाना है, एंटर मार देता हूँ। बेसिक ही रखना है इसको, वन कर दो आप, एंटर मारते हो। अब ये एसक्यूएल मैप जो रन करना चलो, समझ में आ रहा है आपको ये कितना ईजी प्लेटफॉर्म है। इसके थ्रू कोई हैकर कैसे भी डेटाबेस, किसी भी डेटाबेस को आराम से निकाल सकता है बिना किसी हैसल के, आराम से सिर्फ उसको बस यूआरएल डालना है, कमांड्स डालना है वन टू थ्री, और फिर उसके बाद अटैकर पूरे डेटाबेस को कैप्चर कर पाएगा। अब ये टूल चलेगा, ये टूल थोड़ा टाइम लेता है क्योंकि सारी क्वेरीज रन करेगा, अलग अलग टाइप की क्वेरी रन करेगा क्योंकि इसको पता नहीं पीछे वाली जो एप्लीकेशन है वो कौन सा है। अब इसमें ट्राई करेगा, अगर बग होगा तो ये सारे डेटाबेस को कैप्चर कर पाएगा, सारे यूजर नेम पासवर्ड्स निकाल पाएगा। इसलिए ये फर्स्ट प्रायोरिटी, क्योंकि साइट को स्कैन करना, साइट के बग्स देना, साइट को, साइट का वीए करना, सर्वर का वीए करना, प्लस एप्लीकेशन को टेस्ट करना, प्लस डेटाबेस को टेस्ट करना, उन सब टूल्स इसके अंदर इनबिल्ड, इनबिल्ड दे दिए गए हैं। इसके बाद इसको मैं पीछे चलने देता हूँ, ये चलता रहेगा पीछे बैकग्राउंड में। उसके बाद अगर मैं बताऊं, मैं आपको पासवर्ड के लिए यहाँ पे अटैक टूल्स दे रखे हैं, जैसे Hydra one of the best tool count करते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो हाइड्रा पे जाता हूँ अगर मैं, तो दिखाता हूँ आपको हाइड्रा जो है ना ये कमांड लाइन पे भी रन, रन करता है। इवन अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ आपको तो हाइड्रा जीटी के मिल जाएगा आपको। ये ऑनलाइन अटैकिंग टूल है, ग्राफिकल मोड में भी आता है बॉस ये, मतलब अगर आपको अटैक वटैक करना हो तो यहाँ पे डालता हूँ, दिखाता हूँ मैं आपको चला के। जैसे आपको यहाँ पे सिर्फ डालना है टारगेट का I P address one ninety two dot one sixty eight dot two two zero dot one twenty eight. उसके बाद अगर आप चाहें यहाँ पे पोर्ट प्रोटोकॉल स्पेसिफाई कर सकते हैं, तो ट्वेंटी वन डाल दिया मैंने। एफ टी पी कर लेते हैं एक बार, एफ टी पी भी दिखा देता हूँ मैं आपको। और अभी मैं बहुत सारे अटैम्प्ट्स नहीं करने वाला, मैं सिर्फ directly user name password define करने वाला हूँ, जस्ट टू चेक कि क्या ये लॉगिन कर पा रहा है नहीं कर पा रहा। अगर आप चाहें तो इसकी पासवर्ड लिस्ट बना के, क्रंच के थ्रू पासवर्ड लिस्ट बना के इसको स्टोर कर सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे जाके मैं एम एस एफ एडमिन डालता हूँ जस्ट टू चेक कि क्या ये ब्रूट फोर्स कर पा रहा है नहीं कर पा रहा। और डायरेक्टली मैं फाइन ट्यूनिंग करने की जरूरत नहीं है मुझे, number of task full define कर रखा है इसने, स्पेसिफिक करने की जरूरत नहीं। स्टार्ट पे क्लिक कर दूंगा तो दिख रहा होगा पहला ही अटैम्प्ट इसने आइडेंटिफाई कर लिया है कि भाई यूजर नेम पासवर्ड मैच कर रहा है। अब अटैकर क्या करेगा, इस जगह जहां पासवर्ड लगाया उसने एक लिस्ट लगा देगा और अटैक कर देगा, तो कॉमन पासवर्ड मिल जाएगा, rockyou dot T X T one of the best password list मिलता है। वहां पे जाके इसको अपलोड कर देगा। अपलोड करने के बाद ऑटोमेटिकली ये इसको क्रैक करना शुरू कर देगा। बता, बता रहा हूँ मैं आपको, Hydra one of the best है भाई क्रैकिंग के अंदर, क्योंकि सारी चीज़ें क्रैक कर देता है, सारे प्रोटोकॉल को सपोर्ट करता है। वायरलेस के ऊपर तो बॉस अभी हमारी वर्कशॉप चल रही है, अगर आपने नहीं देखा तो जाके चेक करना। एक पार्ट उसका आ चुका है, एक पार्ट अब आना बचा। थ्योरेटिकल वाला पार्ट पहले कंप्लीट कर चुका हूँ, अब प्रैक्टिकल वाला पार्ट आएगा। इसके लिए अपन ने एक नेक्स्ट लेवल का वाईफाई अडेप्टर ऑर्डर करा है जो पैकेट इंजेक्शन सपोर्ट करता है। मेरा चलेगा तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आप भी जाके परचेज कर सकते हैं, ठीक है। रिवर्स इंजीनियरिंग का टूल दे रखा है, उसके अलावा एक्सप्लोइटेशन। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके नीचे वाले टूल भी कवर करूं तो मुझे वीडियो में कमेंट कर देना भाई, इसके नीचे जो कुछ पॉपुलर टूल्स है जो Hackers Use करते हैं स्पेशली हैकिंग के लिए, तो आप मुझे कमेंट कर देंगे। जितने मैक्सिमम कमेंट आएंगे, सौ दो सौ कमेंट का टारगेट है मेरा। और वीडियो को लाइक कर देना ताकि आपको।
एक वीडियो जो है और एक्स्ट्रा आ जाए आपके लिए इसी पर्टिकुलर सीरीज को कंटिन्यू करते हुए कि क्यों Hackers Use करते हैं Kali Linux का और क्या एडवांटेज है और किस तरीके से वो इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के ऊपर हैकिंग टास्क को परफॉर्म करने काम आता है। सो आई होप आपको चीज़ें काफ़ी क्लियर होगी होगी कि क्यों ये हैकर की फर्स्ट प्रायोरिटी होती है और इस पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम में ऐसा क्या है कि हर हैकर सीखना चाहता है। इवन कोई स्टूडेंट भी अगर Cybersecurity में आगे बढ़ रहा है तो पहला प्रायोरिटी होती है Kali Linux। तो ये एक छोटी सी वीडियो बनाई जिसके अंदर मैंने काफ़ी कुछ डालने की कोशिश करी है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, लाइक करें। और अगर आपको कोर्स करना है हमारे साथ में वन टू वन कोर्स करने के लिए चैट बॉक्स में मैंने फॉर्म दे रखा है, जाके आप भर सकते हैं और फिर हम लोग आपको ओवर द कॉल आपको पूरा गाइड करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको गाइड करूँ कि करियर गाइडेंस कैसे करना है, तपन सर मुझे करियर गाइड कर दीजिए कि मुझे Cybersecurity में करियर बनाना तो कैसे बनाऊँ मैं, तो उसके लिए भी आप फॉर्म दे रखा है चैट बॉक्स में। अगर आप वीडियो देख रहे हैं आप तो नीचे कमेंट में पिन कर रखा होगा, कर, कर रखा होगा, जाके आप भर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसके पार्ट टू के लिए। क्या आप भी उतने एक्साइटेड हैं? और एक्साइटेड हैं तो कमेंट में डाल देना कि बॉस पार्ट टू लेकर आओ, पार्ट टू लेकर आओ। सौ कमेंट के ऊपर जाएंगे तो फिर पार्ट टू लेकर आया जाएगा इसके पॉपुलर Tools के ऊपर जो Hackers Use करते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, nice, take care, bye bye, शबा के मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।